अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके।
नमस्कार, Prabhasakshi के Shankh Dhwani कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि हम सभी को पता है कि शारदीय नवरात्र आने में अब कुछ ही दिन बाकी हैं। ऐसे में हम लोगों के मन में कई सवाल होते हैं, जैसे कि नवरात्रि के प्रथम दिन कलश की स्थापना का शुभ मुहूर्त क्या है, घट स्थापना की सही विधि क्या है, हमें कलश स्थापना में किस सामग्री की जरूरत पड़ेगी और नवरात्रि के इन नौ दिनों में किन नियमों का पालन करना चाहिए। लेकिन इस सारी जानकारी से पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, साथ ही बने बेल आइकन को जरूर क्लिक करें जिससे हर वीडियो आप तक पहुंच सके। हिंदुओं में नवरात्रि के त्यौहार का सबसे ज़्यादा महत्व होता है और नवरात्रि के नौ दिन पूरी तरह से माँ दुर्गा को समर्पित होते हैं। वर्ष में दो बार नवरात्रि आती है, एक बार चैत्र में और एक बार अश्विन मास में। अश्विन यानी क्वार मास में जो नवरात्र पड़ते हैं उसे शरद नवरात्रि के रूप में जाना जाता है। इस साल शरद नवरात्रि 7 अक्टूबर गुरुवार से शुरू हो रहे हैं। 14 अक्टूबर को महानवमी और 15 अक्टूबर को दशहरा मनाया जाएगा। ज्योतिषाचार्यों के अनुसार इस साल चतुर्थी तिथि का क्षय होने के कारण नवरात्र 8 दिनों के होंगे। 14 अक्टूबर तक चलने वाले नवरात्रि के दिनों में मां दुर्गा के अलग-अलग स्वरूपों की पूजा होगी। हम में से अधिकांशतः लोग माता रानी की कृपा पाने के लिए उपवास भी रखते हैं। मान्यता है कि मां दुर्गा अपने भक्तों के कष्टों को दूर करती हैं और मन की मुरादें पूरी करती हैं। नवरात्रि में घरों में कलश की स्थापना भी करते हैं क्योंकि कलश की स्थापना का विशेष महत्व होता है। 7 अक्टूबर को घट स्थापना का शुभ मुहूर्त सुबह छह बजकर सत्रह मिनट से शुरू होकर सात बजकर सात मिनट तक है। कलश स्थापना के लिए आपको कुछ सामग्री की आवश्यकता होगी, जैसे कि जौ, बोने के लिए मिट्टी का पात्र, साफ मिट्टी, मिट्टी का एक छोटा घड़ा, कलश को ढकने के लिए मिट्टी का एक ढक्कन, गंगा जल, सुपारी, 1 या 2 रुपए का सिक्का, आम की पत्तियां, अक्षत, मौली यानी कि कलावा, फूल और फूल से बनी हुई माला, नारियल, लाल कपड़ा या चुनरी, दूर्वा या घास। इन सभी सामग्रियों को इकट्ठा करने के बाद कलश की स्थापना की विधि की शुरुआत होती है। नवरात्रि में देवी देवताओं के आह्वान से पहले कलश स्थापना की जाती है। कलश स्थापना करने से पहले कलश को तैयार करना होता है, जिसके लिए सबसे पहले मिट्टी के बड़े पात्र में थोड़ी सी मिट्टी डालें और उसमें जौ के बीज डाल दें। अब इस पात्र में दोबारा थोड़ी मिट्टी और डाल दें, फिर बीज डालें। उसके बाद सारी मिट्टी पात्र में डाल दें और फिर बीज डालकर थोड़ा सा जल डालें। साथ ही ये भी ध्यान रहे कि इन बीजों को पात्र में इस तरीके से लगाएं कि उगने पर ये ऊपर की तरफ उगें, यानी बीजों को खड़ी अवस्था में लगाएं और ऊपर वाली परत में बीज अवश्य डालें। अब कलश और उस पात्र की गर्दन पर मौली बांध दें, साथ ही तिलक भी लगाएं। इसके बाद कलश में गंगा जल भर दें। इस जल में सुपारी, दुर्वा घास, अक्षत और सिक्का भी डाल दें। अब इस कलश के किनारों पर 5 या 7 आम के पत्ते रखें और आम के पत्ते ना मिले तो अशोक के पत्ते भी लगा सकते हैं। इसके बाद कलश को ढक्कन से ढक दें।
अब एक नारियल लें और उसे लाल कपड़े या चुनरी में लपेट लें। चुन्नी के साथ इसमें कुछ पैसे भी रखें। इसके बाद इस नारियल और चुन्नी को रक्षा सूत्र से बांध दें। इन तीनों चीज़ों को तैयार करने के बाद सबसे पहले ज़मीन को अच्छे से साफ करके उस पर मिट्टी का जौ वाला पात्र रखें, उसके ऊपर मिट्टी का कलश रखें और फिर कलश के ऊपर ढक्कन पर नारियल रख दें। इस प्रकार आपकी कलश स्थापना पूरी हो चुकी है। इसके बाद सभी देवी देवताओं का आह्वान करके विधिवत नवरात्रि पूजन करें। इस कलश को आपको 9 दिनों तक घर के मंदिरों में ही रखे रहने देना होगा। बस ध्यान रहे सुबह शाम पूजा के समय आवश्यकता अनुसार पानी डालते रहें। तो यह तो थी कलश की स्थापना विधि। आइए अब जानते हैं व्रत रखने के नियम और पूजा विधि के बारे में। नवरात्रि के पहले दिन 9 दिनों के व्रत या 2 दिन के व्रत का संकल्प लें। इसके लिए सीधे हाथ में जल लेकर उसमें अक्षत, फूल, एक सुपारी और सिक्का रखकर अपनी कामना पूर्ति के लिए मन ही मन संकल्प लें और माता जी के चरणों में उस जल को छोड़ दें। व्रत रखने वाले लोग सुबह जल्दी उठकर स्नान कर स्वच्छ हो जाएं और घर की सफाई कर पूरे घर में गौमूत्र और गंगा जल का छिड़काव करें। उसके बाद माता जी की पूजा की तैयारी करें। पूजा में शुद्ध जल और दूध से माता को स्नान करवाएं, दीपक जलाएं, माता के मंत्रों का जाप करें, दुर्गा सप्तशती का पाठ करें। पूजा में कुमकुम, चंदन, अक्षत, फूल और अन्य सुगंधित चीजों का प्रयोग करें और मिठाई का भोग लगाकर आरती करें। नवरात्रि के पहले ही दिन से कई लोग अपने घर में अखंड दीपक जलाते हैं। ध्यान रखें वो दीपक 9 दिन तक बुझ ना पाए। व्रत वाले जातक रोजाना माता की सुबह शाम विधिवत पूजा कर आरती उतारें और उन्हें भोग लगाएं। सुबह माता की पूजा करने के बाद ही फलाहार करें। इस व्रत में नमक नहीं खाना चाहिए, लेकिन अगर आपको दिक्कत होती है तो आप एक समय सेंधा नमक का सेवन कर सकते हैं। शाम को फिर से माता जी की पूजा और आरती करें। इसके बाद एक बार और फलाहार कर सकते हैं। अगर फलाहार पर रहना संभव ना हो तो शाम की पूजा के बाद एक बार भोजन भी आप कर सकते हैं। हो सके तो रोजाना माता जी की पूजा के बाद एक कन्या को भोजन जरूर करवाएं और उसे दक्षिणा भी दें। ध्यान रखें कि नवरात्रि के दौरान किसी भी तरह का तामसिक भोजन नहीं करना चाहिए, यानी इन 9 दिनों में लहसुन, प्याज, मांसाहार और किसी व्यक्ति का जूठा भोजन नहीं खाना चाहिए। नवरात्रि में बाल और नाखून नहीं कटवाने चाहिए, ना ही शेव करानी चाहिए। तेल मालिश भी नहीं करनी चाहिए और ना ही दिन में सोना चाहिए। नवरात्र में सूर्योदय से पहले उठें और नहा लें। झूठ ना बोलें, गुस्सा करने से भी बचें। अपनी इंद्रियों को काबू में रखें और मन में गलत विचारों को ना आने दें। व्रत रखने वाले व्यक्ति को काले वस्त्र पहनने से और बेल्ट, चप्पल, जूते, बैग जैसी चमड़े की चीज़ों का इस्तेमाल करने से बचना चाहिए। इस व्रत में अष्टमी और नवमी को पारण किया जाता है, यानी इस दिन 9 कन्याओं को भोजन कराकर उन्हें दान दक्षिणा दें और उनका आशीर्वाद प्राप्त कर व्रत खोल लें। उम्मीद है आपको जानकारी पसंद आई होगी। अगले सप्ताह फिर से किसी नए विषय पर बात करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।